हेलो फ्रेंड्स ग्लो के नए प्रोडक्ट पेरामेट्रिक एमडी एफ पैनल के बारे में कुछ जानते हैं बहुती इनोवेटिव और 3D लुकिंग पैनल्स है इस पेरामेट्रिक एमडी एफ पैनल के दो हिससे हैं बेस का यह बोर्ड आप देख रहे हैं जो एक्स्टीर ग्रेड एमडी एफ से बना है 25 में थिकने से और उसमें हमने कुछ स्लॉट्स बनाये हुए हैं इस बोर्ड को सबसे पहले आपको दिवाल के उपर स्कुरू से इंस्टॉल कर देना है नेक्स्ट टेप है अभी आप देख रहे हैं फ्लोर पे हमने सारे पैरमेट्रिक पैनल्स बिछा के रखे हुए हैं इस डिजाइन में करीबन 48 पैनल्स जो है यूज होने वाले हैं हर पैनल को सिस्टमाइजड वे से टैक किया गया है यह डिजाइन नंबर 3501 है आखरी नंब और इसी तरह से यह पूरे एक नंबर से लेके 48 पैनल तक हमने इसको फ्लोर पर रख दिया है आईए अब देखते हैं इसको हम इंस्टॉल कैसे करते हैं इस पैरमेट्रिक पैनल को इंस्टॉल करने के लिए दो आदमी की जरुरत पड़ेगी इस पैनल के इस वाले हिस्से को पहले वाले स्लॉट में इंस्टॉल करना है आईए देखते हैं इसको कैसे इंस्टॉल किया जाता है अब देख सकते हैं पहला पैनल पहले स्लॉट में इंस्टॉल हो चुका है इस डिजाइन में टोटल 48 स्लॉट्स है और 48 पैनल्स है सारे के सारे जब पैनल जुड जाएंगे तो एक अच्छी सी 3D डिजाइन दिखेगी आए देखते हैं बाकी सारे पैनल्स को इंस्टॉल करके इसको लगाना काफी आसान है और यह काफी जल्दी पूरी शीट तयार हो जाती है आम तोर पर कस्टमर इसको पेंट करेगा तो यह लगने से पहले ही प्राइमर और पेंट होना चाहिए उसके बाद इसकी इंस्टॉलेशन प्रोसीजर स्टार्ट होगी कि आप देख सकते हैं कि किस तरह से यह डिजाइन बनते जा रही है और उसकी एक ठीड़ी इफेक्ट डेवलप हो रही है अब यह डिजाइन पूरी तरह से इंस्टॉल हो जाएगी तो बहुत सुन्दर लगेगी इसमें horizontally और vertically जितने भी seeds आप उसको जोडेंगे तो यह design continue रहेगी यह जितने भी circles है वो सारे के सारे continue रहेंगे अब यह लास्ट पीस लगने जा रहा है यह 48 पापीस है लगाईए इसको इंस्टॉल करना काफी इजी है करीबन यह 48 पैरामेट्रिक पैनल्स को इंस्टॉल करने में 15 to 17 मिनिट्स लगे है वेरी ब्यूटिफुल थ्री डैमेंशनल इसको जब पैन्ट होगा तो और ज्यादा ब्यूटिफुल लगेगा इस टाइप के काफी सारे पैनल्स हमने बनाये हैं मैं सारे के सारे पैनल्स की डीटेल्स आपको बिजबाऊंगा जल्दी ही तैंक्यू वेरी मुच